Hello friends, कैसे हैं आप सब। आज हम देखने जा रहे हैं Bank Reconciliation Statement का लेक्चर नंबर टू। जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि इस चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए, इसके क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपके जो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस के जो कंसेप्ट्स हैं वो एकदम <clears throat> क्लियर होने चाहिए, उस पर बहुत अच्छी कमांड होनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अगर <clears throat> आपको बैंकिंग ट्रांजैक्शंस अच्छे से समझ में आते हैं, ठीक है, उसके कंसेप्ट्स क्लियर हैं, तो किसी तरह का भी क्वेश्चन इस चैप्टर में से एग्जाम में आ जाए वो आपको डेफिनेटली बनेगा। मगर यदि कंसेप्ट्स क्लियर नहीं हैं तो फिर दिक्कत वाली बात है। इसीलिए आज के इस लेक्चर में हम कुछ और कंसेप्ट्स कवर करेंगे और फिर उसके बाद हम क्वेश्चंस पे आएंगे। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> पहले एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं कि हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि जो बैंक का कस्टमर होता है वो एक स्टेटमेंट बनाता है जिसको हम कहते हैं Bank Reconciliation Statement. इस स्टेटमेंट के अंदर हम कंपैरिजन करते हैं। किसका कंपैरिजन करते हैं? जो कस्टमर Cash Book बनाता है उसका जो बैंक कॉलम होता है या फिर बैंक अकाउंट मैं कहूं, उसका कंपैरिजन होता है पासबुक के साथ। पासबुक कौन बनाता है? बैंक बनाता है। इन दोनों का हम कंपैरिजन करते हैं, इन दोनों को मैच करते हैं, इन दोनों को टैली करते हैं, ठीक है। इसीलिए इसको कहा जाता है Bank Reconciliation. रिकंसिलेशन मतलब कंपेयर करना, ठीक है। उसके बाद हमने देखा था कि जो डिफरेंसेस होते हैं हमारे बैलेंस में और बैंक के बैलेंस में, उसका बड़ा जो कारण है कौन-कौन से हैं? तीन कारण हैं। पहला है टाइम डिफरेंस, दूसरा है नो नॉलेज ऑफ ट्रांजैक्शन और तीसरा है एरर्स, ठीक है। वो आपको मेरे ख्याल से अच्छे से याद होगा। उसके बाद हमने देखा था कि यदि हमारे बैंक अकाउंट में कुछ पैसे हैं तो हम उसको क्या कह सकते हैं? हम उसको कह सकते हैं debit balance as per Cash Book, है ना, credit balance as per passbook. हम उसको कह सकते हैं, याद है आपको, balance as per Cash Book, balance as per passbook, favourable balance as per Cash Book, favourable balance as per passbook. तो कभी भी आपको इनमें से कोई भी, जरूरी नहीं है एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो मान लीजिए पॉसिबल है वहां पे कभी लिखा रहेगा debit balance as per Cash Book, कभी लिखा रहेगा credit balance as per passbook, कभी लिखा रहेगा balance as per Cash Book. तो सब क्लियर होना चाहिए, कोई वहां पे कंफ्यूजन की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है।
उसके बाद है नेगेटिव बैलेंस। नेगेटिव बैलेंस को हम क्या कहते हैं? Credit balance as per cash book, debit balance as per passbook, overdraft as per cash book, overdraft as per passbook, unfavourable as per cash book, unfavourable as per passbook. अपने आप से पूछिए आप कि ये सारी चीजें आपको बनती हैं या नहीं बनती हैं, ठीक है। अभी मेरे को बताओ कि जब बैंक में हम डिपॉजिट कर रहे हैं तो आप अपने पास कैश बुक में उसको डेबिट करोगे या क्रेडिट करोगे, ये बताओ। मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप जो कैश बुक बना रहे हैं और बैंक भी अपना पासबुक बना रहा है, आपने बैंक में जाके एक हजार रुपए डिपॉजिट किए, तो आप बैंक अकाउंट को अपने पास, मतलब या फिर मैं कहूं कि कैश बुक में जो डेबिट साइड का बैंक कॉलम होता है, है ना, या क्रेडिट साइड का बैंक कॉलम होता है, किधर रिकॉर्ड करोगे, डेबिट साइड करोगे या क्रेडिट साइड करोगे? आप कहेंगे ऑब्वियस सी बात है सर, बहुत अच्छे से हमने कैश बुक पढ़ा है, जब कभी भी बैंक में पैसा बढ़ता है हम उसको डेबिट करते हैं और बैंक से पैसा कम होता है तो हम उसको क्रेडिट करते हैं, बराबर है? बिल्कुल बेटा, ये छोटा सा मगर बहुत ही इंपॉर्टेंट concept है, आपको हमेशा दिमाग में रखना है, ये एकदम क्लियर होना चाहिए, क्रिस्टल क्लियर। अगर पैसे बढ़ रहे हैं तो हम कैश बुक में डेबिट करते हैं, जा रहे हैं तो क्रेडिट करते हैं। और पासबुक में बिल्कुल उल्टा होता है। पासबुक में आप देख सकते हैं जब भी पैसे आएंगे तो वो क्या करते हैं, बैंक वाले उसको क्रेडिट करते हैं और पैसे जाते हैं तो उसको डेबिट करते हैं। ये क्लियर है? ये क्लियर नहीं होगा तो कोई क्वेश्चन बनने वाला नहीं है, ठीक है। This should be very very clear, नहीं है तो क्लियर कर लो। हाँ, अब अपने आप से आप पूछिए, credit balance as per cash book का क्या मतलब है? पॉजिटिव बैलेंस है या नेगेटिव बैलेंस है? पॉजिटिव बैलेंस मतलब बैंक में पैसे हैं कि नहीं है, नेगेटिव बैलेंस मतलब बैंक से लोन तो नहीं लिया हुआ है। तो आप बताइए क्या है? क्रेडिट बैलेंस मतलब होता है हमारे हिसाब से, कैश बुक के हिसाब से लायबिलिटी, हाँ या ना? लायबिलिटी मतलब नेगेटिव बैलेंस, हमने बैंक से लोन लिया हुआ है। क्लियर है ये? हाँ, कोई कंफ्यूजन नहीं। ओवरड्राफ्ट मतलब ओवरड्राफ्ट चाहे वो कैश बुक के हिसाब से लिखा हो चाहे वो पासबुक के हिसाब से लिखा हो, वो नेगेटिव बैलेंस ही होता है, ठीक है। बैलेंस एज पर पासबुक मतलब बैंक में पैसे हैं कि नहीं हैं? हाँ, बैंक में पैसे हैं।
Hundred debited in cash book, cash book में सौ रुपए डेबिट हुए हैं। I am talking about bank column, confuse मत होना, अभी हम केवल कैश कॉलम की बात नहीं करते, हम यहाँ पे बैंक कॉलम की बात करते हैं। <clears throat> तो सौ रुपए <clears throat> सॉरी सौ रुपए डेबिट हुए हैं। डेबिट का मतलब क्या है? <clears throat> पैसे <clears throat> सॉरी हाँ, अब बताइए कि ये सौ रुपए डेबिट हुए हैं तो बैंक में पैसे बढ़े हैं या बैंक में पैसे कम हो रहे हैं? ऑब्वियस सी बात है, कैश बुक में हम डेबिट तभी करते हैं जब हमारे पैसे बैंक में बढ़ते हैं। याद है नहीं है आपको, है ना? बैंक में आप डेबिट करेंगे, कोई भी एसेट हो, <clears throat> हम उसको क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। डेबिट करने से क्या होता है, बढ़ता है। कोई भी एसेट होगा, कैश भी डेबिट करते हो, कब करते हो आपको याद है ना? कोई भी एसेट बढ़ता है तो हम क्या करते हैं, उसको डेबिट करते हैं। तो hundred debited in cash book मतलब हमारे पास बैंक में कैश बढ़ गया। हंड्रेड क्रेडिटेड इन पासबुक, तो भी वो ही बात है, हम डेबिट करते हैं और बैंक उसको क्रेडिट करता है। दोनों का मतलब यही है कि बैंक में पैसे बढ़ रहे हैं, हाँ या ना? हंड्रेड डेबिटेड इन पासबुक, पासबुक में सौ रुपए डेबिट हो रहे हैं, पासबुक में डेबिट हो रहे हैं। ध्यान दीजिए, अब अपना दिमाग आप खुद लगाइए कि जब पासबुक के हिसाब से आपको देखना है, कैश बुक से बिल्कुल उल्टा होता है, बिल्कुल उल्टा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं बेटा, ये क्लियर होना बहुत जरूरी है। देखो मैं आपको बता रहा हूं, ये मान लीजिए हमारा अकाउंट है, ये बैंक ने बनाया हुआ है, ठीक है, ये मैं बोल सकता हूं कैश बुक वाला है और ये पासबुक वाला है। तो अब यहाँ पे क्या करना है, जैसे ही मैंने एक हजार रुपए डिपॉजिट किए तो मैं तो अपने पास डेबिट करूंगा, बैंक क्या करेगा, बैंक क्रेडिट करेगा। फिर सौ रुपए मैंने क्या कर लिए, विड्रॉ कर लिए, तो मैं क्या करूंगा, क्रेडिट करूंगा, बैंक क्या करेगा, डेबिट करेगा। आधी बात समझ में? तो ये हंड्रेड डेबिटेड मतलब बैंक में पैसे कम हो रहे हैं। क्लियर है? हंड्रेड डेबिटेड इन पासबुक है बेटा, कंफ्यूजन नहीं चाहिए यहाँ पे किसी प्रकार का, ठीक है। Hundred credited in cash book, hundred credited in cash book.
अब बताइए कि ये क्या होगा? हंड्रेड क्रेडिटेड मतलब Cash Book में कम हो गए। अरे बात समझ में? फिर बता रहा हूं, देखो अभी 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 किया हमने, जब पैसे आते हैं बैंक में तो हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं, और बैंक में कम हो जाते हैं तो हम क्रेडिट करते हैं। तो hundred credited in cash book मतलब Cash Book में कम हो रहे हैं। Debit balance as per cash book का क्या मतलब है? Cash Book में पैसे हैं, मतलब बैंक में पैसे हैं कि नहीं हैं? ऑब्वियस सी बात है, बैंक में पैसे हैं। डेबिट बैलेंस का मतलब है पैसे हैं। Credit balance as per passbook का मतलब है बैंक में पैसे हैं। इन सब का आपको आंसर जो है वो यस में ही आना चाहिए, आपको बनना चाहिए। कोई भी अगर आपको नहीं बन रहा है, आप गलत कर रहे हैं, तो उसको अच्छे से समझिए और उसके बाद ही आगे बढ़ें, आप ऐसे आगे नहीं बढ़ेंगे। ठीक है, चलो अब यहां पे एक प्रकार से मैं कह सकता हूं कि बीआरएस की शुरुआत हो रही है, बैंक रिकंसिलेशन की शुरुआत हो रही है, और सबसे पहला पहला स्टेप यही है। आपको क्या बताना है, देखो क्या लिखा है, टेल द इफेक्ट। किस चीज का इफेक्ट बताना है? तो ये जो ट्रांजैक्शन हो रहा है उसका इफेक्ट बताना है। सर इफेक्ट बताना है मतलब आपको ये बताना है कि इस ट्रांजैक्शन के कारण आपके Cash Book के हिसाब से पैसे ज्यादा होंगे या पासबुक के हिसाब से पैसे ज्यादा होंगे। सर नहीं समझ में आया। बेटा मैं आपको एग्जाम्पल से बता रहा हूं, आपको समझ में आएगा, बहुत अच्छे से आएगा। ये आप बना रहे हैं Cash Book और ये आप बना रहे हैं, आप नहीं मतलब बैंक बना रहा है पासबुक। ठीक है, अभी क्या हुआ, मान लो आपने एक हजार से अकाउंट ओपन किया, तो ये लो हमने क्या कर दिया, डेबिट कर दिया, और बैंक ने क्या कर दिया, सॉरी एक सेकेंड, हाँ आपने क्या कर दिया, डेबिट कर दिया, और बैंक ने क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। ऐसे ही होता है, बिल्कुल ऐसे ही होता है। अब क्या लिखा है, cheque issued but not yet presented for payment. बेटा अच्छे से ध्यान दो, चेक इशू का मतलब क्या होता है ये मालूम है आपको? मैं आपको बताता हूं। आप जब बैंक अकाउंट ओपन करते हैं ना, तो आपको एक चेक बुक मिलती है। चेक बुक में क्या सिस्टम रहता है मैं आपको बता रहा हूं। अगर आप उस चेक बुक को फिल करते हैं, मतलब उसमें बहुत सारी लीफ रहती है, आपने एक लीफ निकाली, बहुत सारे चेक्स रहते हैं, उस चेक लीफ में आप किसी को यदि पैसे देना चाहते हैं तो उस व्यक्ति का नाम लिख दिया, कितना पैसा देना चाह रहे हैं वो अमाउंट भी वहां पे लिख दिया, डेट किस तारीख को आप चाहते हैं कि वो आपके अकाउंट से निकलना चाहिए, आपके अकाउंट से जाना चाहिए, है ना, वो डेट आपने लिख दी। उससे पहले वो चेक वहां पे प्रेजेंट आपके अकाउंट में नहीं होगा, उसके बाद हो सकता है। मान लो मैंने लिख दिया ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर, तो ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर को वो चेक वहां पे प्रेजेंट हो सकता है, उसके बाद भी हो सकता है, मगर उससे पहले नहीं हो सकता है। उसमें डेट डाल दिया और नीचे हमने साइन कर दिया। अगर मैंने सौ रुपए का चेक आपके नाम से इशू कर दिया, ठीक है, मैं क्या करूंगा, आपका नाम लिखूंगा, आपका नाम है मान लो स्टूडेंट, तो मैंने लिखा स्टूडेंट सौ रुपए, ठीक है, वर्ड्स में भी लिखना पड़ता है, नंबर्स में भी लिखना पड़ता है, और साइन करके डेट डाल के मैंने आपको दे दिया। किसको दिया मैंने? आपको दिया। अब आप क्या करते हो, वो चेक बैंक में जाके डिपॉजिट करते हो, अपने बैंक में जहां आपका अकाउंट होगा। मैंने मान लो कि आपको चेक दिया, मैंने आपको चेक दिया कब? बारह अक्टूबर को। तो मैं क्या करूंगा, अपने पास बारह अक्टूबर को, ये मान लो हमने अकाउंट ओपन किया था एक अक्टूबर को और बारह अक्टूबर को मैंने चेक दे दिया। तो मैंने चेक आपको दे दिया, तो मैंने यहाँ पे आपका नाम लिख दिया और यहाँ पे लिख दिया सौ रुपए, ठीक है, गेटिंग my point. अब मैंने आपको दे तो दिया, अब आपके ऊपर है कि आप सेम डे डिपॉजिट करते हैं नहीं करते हैं। कर भी देते हैं तो क्या बारह अक्टूबर को ही बैंक से भी मेरे, अ, वो अमाउंट निकल जाएगा क्या? क्योंकि ये जो सौ रुपए का जो चेक मैं दिया हूं आपको, ये पैसे कहां से जाएंगे? मेरे बैंक अकाउंट से निकल के आपके बैंक अकाउंट में आने वाले हैं। मगर वो कब होगा, उसमें टाइम लग सकता है, जरूरी नहीं है बारह अक्टूबर, हो सकता है पंद्रह अक्टूबर को हो, फोर्टीन अक्टूबर को हो, मगर ये बारह अक्टूबर को होगा इस बात की कोई गारंटी नहीं है। और ये डिपेंड इसके ऊपर भी करता है कि आप कब डिपॉजिट करते हैं। आप बाहर चले गए, आप भूल गए, आपने डिपॉजिट नहीं किया, आपने बीस अक्टूबर के बाद डिपॉजिट किया, नवंबर में आपने डिपॉजिट किया, पॉसिबल है। तो यहां पे क्या लिखा है, cheque issued but not yet presented for payment. मैंने तो इशू कर दिया मगर बैंक के पास तो प्रेजेंट ही नहीं हुआ है पेमेंट के लिए, क्योंकि बैंक के पास जब आएगा तो बैंक क्या करता है, हमारे खाते में से सौ रुपए निकाल के और उसके खाते में ट्रांसफर कर दिया। गेटिंग my point. इस तरीके से ये सिस्टम काम करता है। तो अगर मैं देखूं बारह अक्टूबर को मेरे हिसाब से बैलेंस कितना होना चाहिए, मेरे हिसाब से बैलेंस होना चाहिए नौ सौ रुपए। बैंक के हिसाब से बैलेंस कितना होना चाहिए, एक हजार रुपए। हाँ या ना? बिल्कुल सही बात है। तो मेरे कहने का मतलब यहां पे यह है कि मुझे आप ये बताइए कि इस ट्रांजैक्शन के कारण किसका बैलेंस ज्यादा है, Cash Book का बैलेंस ज्यादा है या पासबुक का बैलेंस ज्यादा है? तो ऑब्वियस सी बात है पासबुक का बैलेंस ज्यादा है।
ये क्या लेजर बनाने पड़ेंगे? नहीं भाई, कोई लेजर नहीं बनाना है। मैं केवल आपके कंसेप्ट क्लियर करने के लिए ये लेजर बना के और आपको समझा रहा हूं। Otherwise it is very very simple कि चेक इशू किया मैंने मगर बैंक में नहीं पहुंचा, तो जब चेक मैंने इशू किया तो मेरे पास तो पैसे मैंने अपने पास क्या कर दिए, माइनस कर दिए, मतलब क्या कर दिए, क्रेडिट कर दिए, हाँ या ना। मगर बैंक ने अभी तक उसको क्या नहीं किया है, माइनस नहीं किया है, डेबिट नहीं किया है। बैंक उसको क्या करेगा, डेबिट करेगा, बराबर है ना, मगर नहीं किया है। तो मैंने माइनस कर दिया, बैंक ने नहीं किया, तो मेरे पास पैसे कम, बैंक के पास मेरे से ज्यादा। यही आपको बताना है। क्या बताना है कि किसके पास कम है और किसके पास ज्यादा है। इतना बता सकते हो कि नहीं? समझ में आई बात? रिपीट करूं, मैंने चेक इशू किया तो मेरे पास कम, मगर बैंक के पास अभी तक प्रेजेंट नहीं हुआ तो बैंक के पास ज्यादा। ये this should be very very clear. अब देखो यहां पे, अब यहां पे मैं कह रहा हूं चेक पेड, मतलब पेड का मतलब है deposited into the bank but not yet cleared. अभी मैंने क्या किया, पहले तो एक अक्टूबर को अकाउंट ओपन किया तो एक हजार रुपए जमा किया, फिर उसके बाद मेरे को एक चेक मिला सौ रुपए का, तो मैंने वो सौ रुपए का चेक जमा कर दिया और अपने पास एंट्री कर दी। मगर मेरे जमा करने से क्या तुरंत के तुरंत दूसरे के बैंक से पैसे मेरे अकाउंट में आ जाएंगे क्या? नहीं आएंगे। अगेन इट टेक्स टाइम, ठीक है। तो मेरे पास तो जमा हो गया, डिपॉजिट हो गया, मेरे पास तो पैसे बढ़ गए हैं मेरे Cash Book में, मगर अभी तक पासबुक में वो एंट्री नहीं हुई होगी। तो हमारे पास ज्यादा है, पासबुक में कम। गेटिंग माय पॉइंट? इधर क्या था, इधर Cash Book में कम था और पासबुक में ज्यादा। इधर क्या है, इधर Cash Book में ज्यादा और पासबुक में कम। हाँ या ना? क्लियर है? मैं इसीलिए बहुत डिटेल में एक एक पॉइंट बता रहा हूं कि ये concept आपके हमेशा के लिए क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है ना, रटना नहीं है। इंटरेस्ट अलाउड बाय बैंक, ठीक है, ये आप नोट डाउन भी करो। जितने भी अभी तक मैंने आपको अभी पॉइंट्स बताए हैं, इससे पहले भी मैंने आपको बताया debit balance as per cash book मतलब क्या, हंड्रेड debited in cash book मतलब क्या, इन सब का मतलब आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। अगला लेक्चर देखने से पहले ये सारे पॉइंट्स का रिवीजन करना है, अपने आप से सारे पॉइंट्स पूछने हैं और सब बनने ही चाहिए। नहीं बनते हैं तो एक बार फिर से देखो, मगर बेटा क्लियर जरूर करोगे आप, ठीक है।
हाँ, अब मैं एक काम करता हूँ, इसको पूरा इरेज करता हूँ, ठीक है। हम्म, अभी क्या हुआ, मान लो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को मैंने एक हज़ार से अकाउंट ओपन किया, बैंक ने भी एक हज़ार रुपये यहाँ पे क्रेडिट किया, मैंने डेबिट कर दिया, बराबर है। अभी क्या हुआ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीन महीने हो गए मैंने कोई ट्रांजैक्शन नहीं किया। अब क्या होता है, बैंक आमतौर पे, आमतौर पे ऐसा होता है कि हर तीन तीन महीने में एटलीस्ट मैं, मेरा अकाउंट जिस बैंक में है उसमें क्या होता है कि हर तीन तीन महीने में आपको इंटरेस्ट दिया जाता है, ठीक है ना। आपका जितना भी पैसा है उस पे जो भी इंटरेस्ट बनता है वो आपको दिया जाएगा। तो क्या हुआ, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को बैंक ने मुझे इंटरेस्ट दिया, तो बैंक ने यहाँ पे लिखा बाय इंटरेस्ट, ठीक है ना। बैंक ने, बैंक ने देना है तो क्या करना है, बैंक ने पैसे बढ़ाने हैं, मतलब देना है। ऐसा नहीं है कि बैंक आपके घर आएगा और आपको बोलेगा ये लो तीन रुपए इंटरेस्ट मिला है, नहीं भाई, ऐसा नहीं होता है। आपके अकाउंट में उतने रुपए क्रेडिट कर दिए जाते हैं। क्या किए जाते हैं बोलो, क्रेडिट, ठीक है ना। बैंक क्रेडिट करता है जब पैसे बैंक में बढ़ाने होते हैं मेरे अकाउंट में, और मैं क्या करता हूं, मैं डेबिट करता हूं, बराबर है ना। तो बैंक यहाँ पे इंटरेस्ट तीन रुपए से क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। अब मुझे आप ये बताओ कि क्या आप बैंक से ये उम्मीद करते हो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर को बैंक आपको फोन लगाएगा और आपको बताएगा कि भाई साहब बधाई हो, आपको तीन रुपए का इंटरेस्ट मिला है? ऐसा नहीं होता है। बैंक आपको फोन करके बताने वाला नहीं है, ना ही आपके घर पे आके तीन रुपए देने वाला है। बैंक तो सीधा सीधा आपके अकाउंट में इंटरेस्ट क्रेडिट कर देगा। आई बात समझ में? अब आपको तो मालूम ही नहीं है। अगर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को देखा जाए तो आपके पासबुक में कितने पैसे होंगे, एक हजार तीन रुपए, हाँ या ना? मगर आपके अकाउंट में कितने पैसे हैं, एक हजार। क्यों? क्योंकि बैंक में पैसे ज्यादा हैं, आपके पास कम, क्योंकि बैंक ने इंटरेस्ट अलाउ किया है। आई बात समझ में? तो बैंक पासबुक में ज्यादा है, Cash Book में कम, हाँ या ना? बिल्कुल ठीक है। एक्सपेंसेस चार्ज्ड बाय बैंक, अब ये क्या बात हुई? अगेन मैं कहता हूं, मैंने एक हजार रुपए डिपॉजिट किया, बैंक ने भी यहाँ पे एंट्री कर दी, ठीक है। अब क्या होता है कि बैंक के भी कुछ नियम होते हैं। बैंक का नियम है, मान लो कि आपको दो हजार रुपए अपना एवरेज बैलेंस मेंटेन करना है हर क्वार्टर के लिए। क्वार्टर समझते हैं, तीन महीने को कहा जाता है क्वार्टर। और आमतौर पे बहुत सारे बैंक्स में ये नियम होते हैं कि आपको अपना अकाउंट मेंटेन करने के लिए, चलाने के लिए उसमें कुछ पैसे डिपॉजिट रखने पड़ते हैं। वो एवरेज निकाला जाता है, उस पर हम नहीं जा रहे हैं।
तो यदि एवरेज आप बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तो बैंक आपसे कुछ ना कुछ चार्जेस ले लेता है, ठीक है। क्या ले लेता है? चार्जेस ले लेता है। तो अगेन आपको फोन करके नहीं बोलेगा कि भैया हमने आपसे चार्जेस ले लिए हैं, नहीं, सीधे सीधे हमारे बैंक अकाउंट से निकाल लेगा। तो मान लो बैंक ने सौ रुपए आपसे चार्जेस ले लिए, तो अब आपके जो बैंक अकाउंट है, जो पासबुक है, उसमें तो एंट्री उन्होंने कर दी, पैसे निकाल लिए सौ रुपए और पासबुक में एंट्री कर दी, कितनी कर दी? सौ रुपए घटा दिए, तो कितना बैलेंस हो गया? नौ सौ रुपए। आप, आपने तो एक्सपेंसेस नहीं घटाए क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है, नो नॉलेज ऑफ ट्रांजैक्शन बताया ना मैंने, time difference, no knowledge of transaction, तो ये दोनों जो है ना, ये नो नॉलेज वाले ट्रांजैक्शंस हैं, ठीक है। तो आपको नहीं मालूम है तो आपके हिसाब से पैसे बैलेंस ज्यादा है, बैंक के हिसाब से बैलेंस कम है, तो Cash Book के हिसाब से ज्यादा है, पासबुक के हिसाब से कम है, ठीक है। Dividend collected by bank, okay चलो देखते हैं ये क्या है डिविडेंड कलेक्टेड बाय बैंक। देखो मान लीजिए कि मेरे पास किसी कंपनी के शेयर्स हैं, शेयर्स समझते हैं आप? आ, शेयर्स का मतलब है हिस्सा, ठीक है। जैसे रिलायंस कंपनी आपने नाम सुना होगा, एशियन पेंट सुना होगा, कोलगेट सुना होगा, हिंदुस्तान यूनिलीवर सुना होगा, तो इन सब कंपनी के शेयर्स होते हैं। और यदि मैं किसी भी कंपनी के, इन सारी कंपनीज के यदि मैं शेयर ओन करता हूं तो समय-समय पे ये कंपनी प्रॉफिट का एक हिस्सा अपने शेयर होल्डर को देते हैं, जिसको कहा जाता है डिविडेंड। क्या कहा जाता है? डिविडेंड। तो ये जो डिविडेंड है, ये जो डिविडेंड है वो सीधे-सीधे आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? क्रेडिट कर दिया जाता है। तो मान लो किसी कंपनी ने डिविडेंड दिया मुझे पचास रुपए का, तो मेरे को आके वो बताएंगे कि आप फोन करेंगे? नहीं भाई नहीं, ऐसा नहीं होता है, सीधे आपके अकाउंट में इंटरेस्ट, सॉरी डिविडेंड आ जाता है। तो ये डिविडेंड आ गया, मगर मुझे जानकारी ही नहीं है, तो क्या होगा? पासबुक में तो उसकी एंट्री हो गई, तो पासबुक में ज्यादा होगा, हमारे पास कम होगा, ठीक है। तो हर एक ट्रांजैक्शन का इंपैक्ट आपको ऐसे ही बताना है कि किसके पास कम, किसके पास ज्यादा। Direct payment by a customer into bank, किसी कस्टमर ने डायरेक्टली बैंक में डिपॉजिट कर दिया तो वहां पे बैंक में तो ज्यादा हो गया पासबुक में, मगर हमारे नॉलेज में है ही नहीं, तो हमारे पास कम, ठीक है। चलो अब डिसऑनर ऑफ चेक और बिल, ये क्या होता है? देखो क्या होता है, मैं आपको बताता हूं।
एक सेकेंड, देखो मान लो कि एक हजार रुपए से अकाउंट ओपन हो गया, एक हमको चेक मिला, कितने का, सौ रुपए का, और मैंने वो चेक सौ रुपए का डिपॉजिट कर दिया। तो जैसे ही डिपॉजिट किया मैं क्या कर देता हूँ, डेबिट कर देता हूँ, है ना। जब जब पैसा बढ़ता है मैं डेबिट करता जाता हूँ, हाँ, बैंक में। तो मैंने डेबिट कर दिया ये मान के कि हाँ चलो चेक तो डिपॉजिट हो गया, मगर हुआ यूँ कि वो चेक डिसऑनर हो गया, सामने वाले के खाते में पैसे थे ही नहीं, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पैसे आएँगे ही नहीं, है ना। ये तो मेरा भ्रम है कि ये सौ रुपए बैंक में आ गए होंगे, मगर नहीं आए हैं। पैसे तो तभी आएँगे जिसका चेक आपने डिपॉजिट किया है, बैंक उस बैंक के पास उसकी इंफॉर्मेशन भेजेगा और वो इंफॉर्मेशन के हिसाब से यहाँ पे पैसे आएँगे या फिर नहीं आएँगे। तो पैसे नहीं आए, तो मेरे हिसाब से तो पैसे ज्यादा हैं, पासबुक के हिसाब से पैसे कम हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से Cash Book के हिसाब से पैसे ज्यादा हैं, पासबुक के हिसाब से कम है, क्योंकि डिसऑनर की जानकारी मुझे नहीं है, वो तो बैंक को है, बैंक में इसलिए उन्होंने पैसे बढ़ाए नहीं हैं और मैं यहाँ पे पैसे बढ़ा चुका हूं, मतलब डेबिट कर चुका हूं। EMI paid directly by bank, ये बेटा होता है easy, easy monthly instalment, easy monthly instalment. ये क्या होता है कि बैंक डायरेक्टली पे कर देती है। कई बार हम क्या करते हैं कि एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन का फॉर्म होता है, वो भर के आप दे दो, तो बैंक फिर अपने आप आपके खाते से पैसा निकाल के और दे देता है। अब आपको याद ही नहीं है कि यार वो ईएमआई दिया हुआ है, हमने अपने पास रिकॉर्ड ही नहीं किया है, और बैंक तो ऑब्वियस सी बात है जब भी पैसे जाएँगे तो बैंक तो रिकॉर्ड करता ही है। तो पासबुक में कम है, हमारे पास ज्यादा है। रॉन्ग डेबिट इन पासबुक, गलती से पासबुक में डेबिट हो गया है। अब आप अपना दिमाग लगाइए और बताइए कि पासबुक में डेबिट का मतलब क्या होता है, पैसे बढ़ गए हैं कि पैसे कम हो गए हैं। पासबुक में पैसे बढ़ते हैं क्रेडिट करने से और डेबिट करने से होते हैं कम। तो पासबुक में पैसे हो गए हैं क्या, कम, बराबर है। तो ये जो गलती पासबुक ने की है उस कारण से पासबुक में पैसे हो गए हैं कम, मगर हमने तो कोई गलती नहीं की है, तो हमारे पास पैसे हैं ज्यादा, ठीक है। Wrong credit in cash book, हमने गलती से क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। क्रेडिट कर दिया मतलब हमने क्या कर दिया, कम कर दिया, मगर पासबुक ने गलती नहीं की है, तो इसका मतलब है Cash Book में कम, पासबुक में ज्यादा।
Bank charges levied by bank, bank ने चार्जेस लिए हैं तो ऑब्वियस सी बात है हम ऑलरेडी देख चुके हैं, अगर बैंक ने चार्जेस लिए हैं तो आप देखेंगे कि पासबुक में उन्होंने वो घटा दिए होंगे, मगर हमने नहीं घटाए हैं तो हमारे पास बैलेंस ज्यादा है। Wrong credit in passbook, passbook में गलती से क्रेडिट कर दिया है, पासबुक में क्रेडिट मतलब पैसे बढ़ा दिए हैं, ज्यादा कर दिए हैं, तो पासबुक में ज्यादा, हमारे पास पासबुक के कंपैरिजन में कम। इंटरेस्ट बैंक ने दिया है तो बैंक इंटरेस्ट कैसे देता है, क्रेडिट करके, तो पासबुक में पैसे ज्यादा हो गए हैं, हमारे पास पैसे कम हैं। Wrong debit in cash book, cash book में डेबिट, ध्यान रखना, Cash Book में डेबिट मतलब हमारे पास पैसे ज्यादा, मगर पासबुक में तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने कुछ नहीं किया तो हमारे कंपैरिजन में कम है। <clears throat> ठीक है। <clears throat> Interest credited by bank, bank ने इंटरेस्ट क्या किया है, क्रेडिट किया है, क्रेडिट किया है मतलब बढ़ा दिया है। ठीक है, <clears throat> तो बैंक के पास ज्यादा, हमारे पास कम। <clears throat> बैंक ने इंटरेस्ट चार्ज किया है मतलब बैंक के पास कम, मतलब पासबुक में कम, हमारे पास ज्यादा। <clears throat> Wrong credit by cash book, तो गलती से हमने क्रेडिट कर दिया है मतलब हमने कम कर दिया है, पासबुक में ज्यादा। <clears throat> रॉन्ग डेबिट बाय पासबुक, तो पासबुक में क्या हो गया है, पासबुक में हो गया है क्या, कम, पासबुक में डेबिट मतलब कम, तो पासबुक में कम, हमारे पास ज्यादा। अब यहां पे ध्यान दो, under casting of debit side of cash book. Under casting का मतलब क्या है बेटा, कास्टिंग का मतलब होता है टोटलिंग। क्या मतलब होता है, टोटलिंग। टोटल आपने डेबिट साइड का कम कर दिया है, अंडर कास्टिंग मतलब कम टोटल कर दिया है। Debit side of cash book, cash book का डेबिट साइड। अभी मेरे को बताओ कि Cash Book का डेबिट साइड रिसीविंग साइड होता है या पेमेंट साइड होता है? आप कहेंगे सर वो रिसीविंग साइड होता है, बराबर है। तो रिसीविंग को आपने कम कर दिया तो आपके पास पैसे क्या हो जाएंगे, कम की ज्यादा? रिसीविंग को कम करने से सर पैसे कम हो जाते हैं, बराबर बात है। रिसीविंग को कम करने से पैसे कम हो गए, कहां कम हो गए, Cash Book में, तो Cash Book में कम, पासबुक में ज्यादा हमसे, ठीक है। Overcasting of credit side of passbook, passbook का क्रेडिट साइड कौन सा साइड होता है, रिसीविंग साइड होता है या पेमेंट साइड होता है? आ, सर वो पासबुक का क्रेडिट तो रिसीविंग होता है और रिसीविंग साइड को ज्यादा लिख दिया है, मतलब पासबुक में पैसे ज्यादा हो गए, बिल्कुल सही, पासबुक में ज्यादा, Cash Book में कम।
ठीक है, तो ये जितने भी ये आपने देखे हैं ट्रांजैक्शन जिनका इफेक्ट मैंने आपसे पूछा है, ये सारे के सारे आप नोट डाउन करो, लेक्चर रोको और अपने आप से इन सारे क्वेश्चंस का इम्पैक्ट पूछिए और उसका आंसर सही आना चाहिए। जब तक नहीं आता है दोबारा इस लेक्चर को देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, मगर जब तक पूरा कॉन्फिडेंस नहीं आता है, अभी तक जो कुछ भी हमने पढ़ा है, तब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि अगला लेक्चर आप तभी देखेंगे जब पूरा कॉन्फिडेंस होगा इन सारे कंसेप्ट्स के ऊपर और ये जो ट्रांजैक्शन है उसका इफेक्ट आप सही बता पाएंगे। फिर मिलते हैं, बाय बाय।